हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? Tarot expert666 पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम जो रीडिंग करेंगे गाइस वो candlewaxhindi होगी और आज मैंने टॉपिक लिया है कि Third party situation में आपके पार्टनर, आपके पार्टनर आपके लिए क्या सोचते हैं और Third party के लिए क्या सोचते हैं और उनका Mejar एक्शन देखने वाली हूँ आने वाले फ्यूचर में, ठीक है। तो रीडिंग में ये जो है बहुत ही रिक्वेस्टेड रीडिंग थी, तो आज मैं आपके लिए यही लेके आई हूँ कि Third party के लिए वो क्या सोचते हैं। Third party a as a person हम मानेंगे आज, ठीक है। Third party कोई भी हो सकती है वैसे तो, ठीक है, लेकिन आज मैं एक पर्सन के रूप में आपके पार्टनर की एनर्जी देखूंगी। कोई इंसान जो है उनकी ज़िंदगी में Third party, तो उसके साथ उनका बिहेवियर, उनका रिलेशनशिप उनके लिए क्या है उनके दिल में, ये हम जानने की कोशिश करेंगे, ठीक है। और उनका Mejar एक्शन क्या हो सकता है आने वाले टाइम में, ये हम चेक करने वाले हैं। तो बिल्कुल पूरी वीडियो बिल्कुल देखिएगा और आपसे मैच करती है तो बिल्कुल मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, ठीक है। अगेन मैं यही कहूँगी, एक इंट्यूटिव रीडिंग है और जनरल रीडिंग है, तो आपसे जितना मैच करे उतना ही लीजिएगा, ठीक है। रीडिंग में जाने से पहले छोटी सी जानकारी, अगर आप पर्सनल रीडिंग चाहिए डेफिनेटली डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक करना पड़ेगा, वहाँ पर मेरा whatsapp नंबर आपको मिलेगा। मुझे पर्सनल रीडिंग के लिए मैसेज कीजिए, यस पूरी जानकारी मिल जाएगी। करियर रीडिंग और रिलेशनशिप की रीडिंग, ठीक है, दोनों स्टार्ट है, बुकिंग चालू है, आप कभी भी करा सकते हैं, ठीक है। आ, मैं एक दो क्वेश्चन के लिए रीडिंग लेती ही नहीं हूँ, मैं फुल रीडिंग लेती हूँ और आपका नियरेस्ट फ्यूचर भी उसमें होता है, ठीक है। इंडिया से बाहर भी है तो बहुत ही अफोर्डेबल चार्जेस पे आप रीडिंग करा सकते हैं, ठीक है। तो ये छोटी सी जानकारी, इंस्टाग्राम पे मुझे ज्वाइन कीजिए, tarotexpert666 के नाम से इंस्टाग्राम आईडी है मेरा, ठीक है। आप वहाँ पे जाके मुझे ज्वाइन कीजिए, बहुत सारी वीडियोज़ आपको बहुत हेल्पफुल रहेगी, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग और बिल्कुल अपना मन शांत कर लीजिए। सबसे पहले एक गहरी सांस लीजिए, आपको खुद रिलैक्सेबल फील होगा, ठीक है। <clears throat> ऑल राइट, अपने इष्ट देव को याद कीजिए, गुरुदेव को याद कीजिए और उसके बाद अपने पार्टनर का नाम गुनगुनाइए। वो किस तरह के दिखते हैं, क्या है उनका नाम, ठीक है। मेल फीमेल आपके पार्टनर कोई भी हो सकते हैं। अगर आप Third party situation में हैं तो बिल्कुल आपके लिए ही ये रीडिंग है, ठीक है। चलिए देखते हैं, अगर आप फोर पार्टी में हैं तो भी देख सकते हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं, यानी कि आप दोनों ही मैरिड हैं तो भी आप देख सकते हैं। ऑलराइट गाइज, स्टार्ट करते हैं हम। <clears throat> आपके पार्टनर Third party और आपके लिए क्या फील करते हैं। सबसे पहले मैं आपकी ही बात करूँगी, उसके बाद हम Third party को लेंगे, क्योंकि आप, हम आपकी बात कर रहे हैं फ़िलहाल के लिए। तो सबसे पहले आपके लिए एनर्जीज़ क्या हैं इस इंसान की, ठीक है, उसके बारे में बहुत कुछ बारे, बातें बताने वाली हूँ, ठीक है। <clears throat> लास्ट में हम मेजरली देखेंगे कि आप लोगों की भविष्य क्या, भविष्य में आपके पार्टनर आपके लिए क्या करने वाले हैं, ठीक है। अ, <clears throat> मन शांत रखिए, यूनिवर्स गाइड कीजिए, एंजल्स गाइड कीजिए। Third party situation में मेरे व्यूअर्स की एनर्जी बताइए, मेरे, मेरे व्यूअर्स के पार्टनर की एनर्जी बताइए, मेरे व्यूअर्स के लिए क्या एनर्जी है।
देखिए, ये इंसान जो है इनकी एनर्जी क्या है सबसे पहले आपके लिए देखेंगे, ठीक है। Third party के लिए बाद में देखेंगे। और Third party मैंने एक पर्सन को माना है, ठीक है। कोई भी इंसान जो इनकी ज़िंदगी में है वो थर्ड पर्सन है, ठीक है। मुझे लगता है कि ये अपने आप को रेस्ट्रिक्ट मानते हैं, ठीक है। ये किसी बात को लेके रेस्ट्रिक्शंस हैं इनके अराउंड, ठीक है, क्योंकि Third party situation जैसे कि मैंने बताया। लेकिन ये आपको बहुत इंडिपेंडेंट, बहुत अच्छा इंसान, बहुत अच्छा साथी, दोस्त या लवर जो भी जानते हैं आप, जिस तरह से भी इनको पहचानते हैं। देखिए, आपका रिलेशनशिप मुझे बहुत डीप तो लग ही रहा है, बल्कि इस इंसान का पूरा फोकस आपके ऊपर है इन दिनों, मुझे ये भी दिखाई दे रहा है। लेकिन ये कुछ अपने आप को रेस्ट्रिक्ट मानते हैं, ठीक है। कुछ मतलब जैसे कहते हैं ना कि रोक के रखते हैं कि अभी इस राइट टाइम नहीं है, ठीक है। मैं यहाँ पे ये देख पा रही हूँ कि आपको अपनी ज़िंदगी में रखने के लिए इंसान बहुत भरसक प्रयास करना चाहता है और इन दिनों इनका जो फोकस है आपके करियर, सॉरी आपके ही रिलेशनशिप पे है, ठीक है। मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ कि आपका एक कैजुअल कनेक्शन है, आप इनके बहुत गहरे मित्र हो सकते हैं, बहुत गहरे आप इनके पार्टनर हो सकते हैं, लवर हो सकते हैं। आप इनके मुझे बहुत से लोगों के लिए ये भी लग रहा है कि आप या तो कॉलेज स्कूल साथ पढ़े, यानी कि ये जो इंसान है आपको बहुत बरसों से जानता है, लेकिन ये जो चीज़ें आपके साथ जो क्रिएट हुई है वो अब डीप कनेक्शन में बदल चुकी है। मुझे ऐसा लग रहा है कि इनको आपके आपके कनेक्शन के बारे में सोच के एनजाइटी होती है, ये आने वाले डर से भी डरते हैं, ठीक है। आपकी सिचुएशन ये है कि आप डेफिनेटली कोई भविष्य इस रिलेशनशिप का नहीं देख पाते, ठीक है। इवन ये पर्सनल लाइफ को हील करके आपसे नई शुरुआत करना चाहते हैं। सबके लिए डिफर करेगी सिचुएशन, ठीक है। तो अपने सिचुएशन में जितना आपसे मैच करे उतना लीजिएगा। यहाँ पे देखिए, मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ कि ये आपके साथ अपनी, जैसे कहते हैं ना कि आपके साथ इनका सौभाग्य जुड़ा है, ठीक है, इनका लक जुड़ा है, उस तरह से देख रहे हैं। और आपको डेफिनेटली मैं ऐसा मानती हूँ कि अपनी कोई विश फुलफिलमेंट मानते हैं, यानी कि आप अगर इनकी ज़िंदगी में होते तो शायद किसी और की इनको कभी ज़रूरत नहीं थी, ठीक है। ये ज़िंदगी के हर तूफ़ान को झेल जाते अगर आप इनकी ज़िंदगी में होते, ठीक है। आ, वो कहते हैं ना, ये कहाँ गए हम, आ, उसमें एक <clears throat> बहुत सी बातें जो है, जो एक्टर है वो बोलता है, ठीक है, तुम होती तो ऐसा होता, तुम होती तो वैसा होता, तुम इस बात पे हैरान होती, इस बात पे हम, तुम मुझे टोकती, तुम होती तो ऐसा होता, तुम होती तो ये होता, ठीक है। तो ये सिचुएशन मुझे आपके इंसान की लग रही है, यानी कि जो आपके पार्टनर है वो आपके लिए बहुत सी बातें ऐसे सोचते हैं कि तुम होती तो ऐसा होता, ठीक है। बहुत सारे सर्कमस्टांस ऐसे होते हैं, कुछ रिश्ते ऐसे होते हैं जो कि हम नहीं बनाना चाहते फिर भी होते हैं, क्योंकि ये जो इंसान है आपकी लाइफ में कुछ रियलिटीज़ आपको बता चुका है, ठीक है। आपके इंसान जो जिनके बारे में आप पूछ रहे हैं, आपके पार्टनर आपके बारे में इसी तरह की फीलिंग्स रखते हैं कि आपके आने के बाद इन्होंने बहुत कुछ ज़िंदगी में देखा है, बहुत कुछ नया इनकी ज़िंदगी में, चाहे एज कुछ भी हो आपकी, ठीक है।
फोर्टी से अबाव बहुत सारे लोग लग रहे हैं, ठीक है। मुझे ऐसा लगता है कि ये जो भी इंसान है आपके लिए बहुत बहुत बेहतर सोचते हैं। अगर आपका इनका साइन अगर मैं कहूँ तो एरीज हो सकता है, टॉरस वर्गो कैप्रिकॉन आप लोगों में से कोई हो सकता है, जेमिनी कोई हो सकता है, ठीक है। और इसके अलावा एक्वेरियस, टॉरस और लियो मुझे यहाँ पे लग रहा है, ठीक है। आ, लेकिन साइन कुछ भी हो आपसे रीडिंग मैच होनी चाहिए, बात यह है, ठीक है। तो यहाँ पे आपके लिए क्या फीलिंग्स हैं, एनर्जीज मैंने बता दी आपको। डेफिनेटली आपका फोकस इन दिनों आपको बहुत मतलब जैसे कहते हैं ना कि इम्पोर्टेंट इंसान अपनी ज़िंदगी में है, वो वो चीज़ समझते हैं आपके लिए। मुझे ऐसा लगता है किसी से आपके बारे में बात भी करते हैं, किसी से सलाह लेना, इनका कोई गहरा मित्र हो सकता है, कोई रिलेटिव्स हो सकता है जिसको ये बहुत ट्रस्ट करते हैं, ठीक है, उसको आपके बारे में बताते हुए भी नज़र आते हैं, ठीक है। <clears throat> मुझे ऐसा लगता है कि आपसे ये डेफिनेटली अपनी पर्सनल लाइफ को हील करना चाहते हैं। इनकी पर्सनल लाइफ में अभी तक कोई इंसान ऐसा नहीं आया है जो कि आपको आपको रिप्लेस कर पाए, ठीक है। आप इनकी ज़िंदगी में एक बहुत वैल्यूएबल इंसान हो जिसकी वैल्यू शायद ये अब पता कर चुके हैं, ठीक है। मुझे ऐसा लगता है जानते तो आपको बहुत पहले से थे, लेकिन ये जो रिलेशनशिप इतना गहरा इसलिए हुआ है कि जब इन्होंने आपसे बात की तो डेफिनेटली मुझे चार पाँच साल आपके रिलेशनशिप को लग रहे हैं, पाँच साल मुझे मैक्सिमम लग रहे हैं, लेकिन जितने भी साल हुए हैं ये इंसान आपको बहुत अच्छे से जान गया है। और आपके भीतर जो प्योरिटी है, दिल की जो, जैसे कहते हैं ना, एक इंसान जो बहुत साफ़ है अंदर से, कुछ भी बोलता है तो सीधा मुंह पे बोलता है, यानी कि उसके अंदर छल कपट नहीं है। लोग छुपाते हैं बातों की, कालापन लोगों के मन में होता है, लेकिन आप बिल्कुल सीधे मन के और सही सरल हो, ठीक है। और यही यही जो क्वालिटीज़ है आपको इनको एडमायर करवाती है, ठीक है। और आपके पार्टनर आपसे बेहद पैशनेट है, मुझे ऐसा लग रहा है, ठीक है। और ये चाहे कोई भी सिचुएशन हो, Third party situation जैसे मैंने बताया, आपके लिए डेफिनेटली हमेशा रेडी रहेंगे, ठीक है। आपके लिए जो भी करना पड़े इनको ये कर सकते हैं। मुझे लगता है कि अभी तक बहुत कुछ हो जाता है, लेकिन आपने कहीं ना कहीं अपने आप को रेस्ट्रिक्ट कर रखा है और इन्होंने आपके लिए अपने आप को रेस्ट्रिक्ट कर रखा है, ठीक है। <clears throat> फोर पार्टी सिचुएशन आपके साथ हो सकती है, ठीक है। आ, <clears throat> ये इन दिनों देखिए, इन दिनों इनकी क्या एनर्जी है आपको रिलेशनशिप को लेके, इन दिनों ये कोई अवसर की, मतलब जैसे कहते हैं ना, अपॉर्चुनिटी कोई देख रहे हैं कि आपके साथ कोई मीटिंग हो जाए, ठीक है। इन दिनों ये क्या सोच रहे हैं, आपसे एक मीटिंग की सोच रहे हैं। मुझे ऐसा लगता है कि आप दूर दूर रहते हैं, ठीक है, आप एक स्थान पे नहीं रहते। अगर दूर दूर रहते हैं तो ये कोई अपॉर्चुनिटी ढूंढना चाहते हैं जिसके कारण ये आपसे मीटिंग करें, ठीक है। मुझे ऐसा लगता है कि इनके मन में जो है आपके लिए ऐसा है कि आप इनके लिए कन्फ्यूजन में रहते हो, आप इनसे मिलना तो पसंद करते हो, बात करना पसंद करते हो, लेकिन कोई डिसीज़न इनके लिए नहीं ले सकते क्योंकि आपके माइंड में इनको लेकर ट्रस्ट इश्यूज़ हैं, हो सकता है, लेकिन यहाँ पे आप कन्फ्यूजन में रहते हो क्योंकि आपके पास भी दो ऑप्शन है, ठीक है। ये आपके लिए फीलिंग्स क्या रखते हैं इन दिनों, मुझे ऐसा लग रहा है कि ये अपने आप को थोड़ा सा गार्ड करके चलते हैं, लेकिन भरोसा दिलाना चाहते हैं कि ये जो फीलिंग्स रखते हैं आपके लिए बिल्कुल जेन्युइन है और आप इनके लिए यस, ये जो इंसान है आपसे किसी भी हालत में प्यार को नहीं बदल सकता, इन अपनी फीलिंग्स को नहीं बदल सकता, लेकिन ये कहीं ना कहीं आपको प्रोटेक्ट करने के लिए अपने आप को कंट्रोल करते हैं, ठीक है। मुझे ऐसा लगता है आपसे चाहते क्या है ये इंसान, आपसे यही चाहते हैं कि आप इनकी ज़िंदगी में हमेशा रहो, चाहे स्लो आओ, चाहे देर से आओ, चाहे इनकी बातों का आप जवाब ना दो, चाहे नाराज़ हो, चाहे अपने आप में मस्त रहो आप, लेकिन जो भी समस्या हो आप इनसे दूर मत जाओ, ठीक है। आपका प्यार जो है ये समझते हैं, आप इनके लिए वाकई में एक बहुत ही वैल्यूएबल इंसान हो और ये आपके प्यार को समझते हैं। आपको ये एक जैसे कहते हैं ना कि एक परफेक्ट पार्टनर के रूप में कि ये मेरी ज़िंदगी में होती तो ऐसा होता, ये मेरी ज़िंदगी में तो होती तो ऐसा होता, शायद रातें अच्छी होती, शायद मेरे दिन जो है बहुत एक्टिव रहते और मैं कहीं ना कहीं जो मुकाम जो जो उन्नति चाहता था वो मेरी ज़िंदगी में इसी इसी इंसान के आने से होती। ये आपको अपना लकी चार्म, अपना एक गुड लक मानते हैं और मुझे ऐसा लगता है कि आपको एक सर्वगुण संपन्न इंसान के रूप में आपको देखते हैं, ठीक है। ये हमेशा आपके जैसा ही इंसान अपनी ज़िंदगी में चाहते थे, ठीक है। ओवरऑल मैं यहाँ पे देखूँ तो आपको एक <clears throat> मुझे बहुत से लोग टॉरस, विर्गो, कैप्रिकॉन भी दिखाई दिए यहाँ पे, ठीक है। तो बहुत से लोगों का यहाँ पे मतलब जैसे कहते हैं ना कि ये इंसान जो है मन ही मन आपको अपना परफेक्ट पार्टनर मान चुके हैं। आपसे इनका रिलेशनशिप बहुत गहरा है, मैं ये भी देख पा रही हूँ, ठीक है। आप में इंटीमेसी वगैरह होती है और डेफिनेटली आप एक फिजिकल कनेक्शन में बहुत डीप डीप लेवल पर अपने लिए आपके लिए सोचते हैं, ठीक है। इवन अपने आप को आपने बहुत कंट्रोल किया है, लेकिन ये रिलेशनशिप जब भी आप जाते हैं दोबारा जुड़ जाता है, मुझे ऐसा लग रहा है, ठीक है। अब मैं बताने जा रही हूँ आपको <clears throat> देखिए मेजर इनका एक्शन क्या होगा हम बाद में देखेंगे। अब मैं Third party के लिए बताने जा रही हूँ, ठीक है। टू बी ऑनेस्ट मैं जो भी आएगा उसको बिल्कुल सच्चाई से आपको बताने की कोशिश करूँगी। अगर आपको मैच होता है तो ठीक है, नहीं मैच होता है तो आप किसी और रीडिंग को देख सकते हैं, टू बी ऑनेस्ट, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे कई लोग बोलते हैं कि आप Third party का पक्ष ले रहे हैं या Third party के बारे में बुरा ही बुरा बोलते हैं, ऐसा नहीं, जो मुझे दिखाई देगा इंट्यूटिवली वो मैं आपको बताऊँगी, ठीक है। सबसे पहले इनकी एनर्जी ये है कि अपनी खुशियों को ये डेफिनेटली जो इंसान इनकी ज़िंदगी में है, थर्ड पर्सन कोई भी हो सकता है, मेल फीमेल, उसके लिए डेफिनेटली ये चाहते हैं कि अपनी जो खुशियाँ हैं वो सिमट के रह गई है, ठीक है। मैं यहाँ पे ये देख पा रही हूँ कि इनकी एनर्जी क्या है, ये अपने दिल को कहीं ना कहीं संभाल के रखे हुए हैं क्योंकि जो एनर्जी इनको चाहिए थी पार्टनर में वो नहीं मिलती, ठीक है। ये जो Third party है डेफिनेटली बहुत ज़्यादा मतलब कहते हैं ना कि बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग करने वाली कोई है इंसान, ठीक है। और ये डेफिनेटली ये भी मतलब ऐसा लगता है कि ये बहुत सारे लोगों के साथ मतलब क्या है कि Third party इन पे शक करती है, मुझे टोटली ये लग रहा है। और डेफिनेटली आपसे आपके पार्टनर का इनके इनसे रिलेशनशिप कोई मतलब जो कॉन्टैक्ट है, यानी कि कॉन्टैक्ट यानी कि कोई मैरिज है इनसे, ठीक है। ये मैरिज में नहीं खुश हैं और डेफिनेटली ये जो Third party है बहुत ज़्यादा डिमांडिंग, पैसा पैसा करती हैं और कहीं ना कहीं इस Third party के पास भी ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं मुझे, ठीक है। बताएँ ना बताएँ, लेकिन ये अपनी लाइफ में किसी और को पसंद करते हैं। लेकिन हो सकता है कि इनकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ हुई हो ये शादी, ठीक है? कुछ भी सिचुएशन हो सकती है, लेकिन सर्कमस्टांस ये बता रहे हैं कि ये जो इंसान है ओवर थिंकिंग करता है, यानी कि आपके पार्टनर पे डेफिनेटली Third party जो है कहीं ना कहीं शक मिजाज, शक्की मिजाज है, डिमांडिंग बहुत है। पैसों के लिए डेफिनेटली ये आपके आपके जो पार्टनर हैं उनको मैनिपुलेट भी करते हैं और डेफिनेटली ये एक हैप्पी फैमिली चाहते हैं इनसे। लेकिन क्या है कि आपके पार्टनर जो है इनको आ, जैसे कोई अपनी ज़िम्मेदारी समझता है, ठीक है? इनको क्लियरिटी है कि अगर इनके बच्चे भी हैं तो डेफिनेटली उनकी ज़िम्मेदारी समझ के इनकी ज़िम्मेदारी निभाना इनका इनका पूरा पूरा जैसे कहते हैं ना ज़िम्मेदारी, खुद ज़िम्मेदार इंसान है तो डेफिनेटली उनकी ज़िम्मेदारी निभाना चाहते हैं। मुझे और क्या करते हैं, ये डेफिनेटली उनकी केयर करते हैं। ऐसा नहीं है कि उनकी केयर नहीं करते, क्योंकि इनकी लाइफ में इनके बच्चों को भी वो देखते हैं, ठीक है? मुझे ऐसा लगता है किसी मैरिड इंसान के आप बारे में पूछ रहे हैं और डेफिनेटली ये अपनी मैरिज में खुश नहीं है। इवन मुझे ये भी लगता है कि बहुत प्रयास कर चुके हैं वहाँ पे, इन्होंने बैलेंस बनाने की कोशिश की है, लेकिन Third party बहुत ज़्यादा डिमांडिंग है और इनके दिल से उतर चुके हैं। मुझे ऐसा लग रहा है। देखिए, मैं किसी के लिए कोई भी गलत बात नहीं देख पाऊँगी। मैं यहाँ पे ये देख पा रही हूँ कि ये इंसान उससे छूटना नहीं चाहते, क्योंकि यहाँ से और भी ज़िंदगियाँ और भी बच्चों का इशू है, ठीक है? तो ये कभी भी उसको ख़त्म नहीं करेंगे Third party को। आप सोचिए कि डिवोर्स के डिवोर्स के बारे में सोचें, या हम देखेंगे बाद में। फ़िलहाल के लिए मुझे ऐसा लग रहा है कि ये इंसान सोचते बहुत हैं इस तरह की चीज़ें, लेकिन ये कोई भी चीज़ ऐसी नहीं करेंगे जिससे इनके और जो इनके साथ जो ज़िंदगियाँ जुड़ी हैं उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी खो दें, ठीक है? ये डेफिनेटली अपने जीवन में आपकी बहुत इंपॉर्टेंस समझते हैं, लेकिन Third party को भी ये कहीं ना कहीं स्टक है उसकी वजह से कंट्रोल करते हैं अपने आप को, लेकिन कहीं ना कहीं ये उसके लिए भी कुछ ना कुछ अपने जीवन में करना चाहते हैं, ठीक है? क्योंकि यहाँ पे बच्चों का इशू है। ये डेफिनेटली <clears throat> इन दिनों क्या सोच रहे हैं, मुझे ऐसा लगता है Third party से इनकी कोई बहस हो रही है, ठीक है? इन दिनों ये Third party के लिए क्या एनर्जी है, ये ऐसा सोच रहे हैं कि ओवरऑल तो ये मेरे भाग्य है जो कि इस इंसान से मुझे मिला है, ठीक है? ये कहीं ना कहीं पछतावा भी करते हैं कि कुछ गलतियाँ इन्होंने जीवन में ऐसी कर दी जिसको ये कभी भी सही नहीं कर सकते, ठीक है? कहते हैं ना कि एक बार गलती होती है तो यस उसको कभी सही नहीं किया जा सकता इंसान, ठीक है? सोच समझ के जो डिसीज़न नहीं ले जाते वो ऐसे ही होते हैं। इनको ये फील होता है कि भाग्य में ये लिखी है मेरे, ठीक है, भाग्य में ऐसा ही होना था, इनको ये फील होता है। ये डेफिनेटली इन दिनों यही सोच रहे हैं कि क्या ये Third party कभी इनके जीवन से जाएगी, क्या मैं इसको डिवोर्स दे दूँ। कई बार इनके मन में ये बात आती है, लेकिन जैसे कि मैंने कहा ये कट ऑफ नहीं करेंगे उसको, ठीक है। टू बी ऑनेस्ट, अगर आप किसी ऐसे इंसान के, मैं आपको गलत नहीं बताना चाहती, जो मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है वो मैं देख रही हूँ, ठीक है। इनके दिल में उसके लिए दया है, इनके दिल में उसके लिए प्यार नहीं है, बल्कि एक सिंपैथी है, यानी कि सिंपैथी के चलते ये डेफिनेटली अपना अपना <clears throat> जैसे कहते हैं ना कि अपना कर्तव्य समझते हैं कि उसकी ज़िम्मेदारी निभानी है, ठीक है। मुझे ऐसा लग रहा है कि ये जो इंसान है शायद इनसे डिमांडिंग बहुत है या फिर डिमांड नहीं भी है तो इनको मैनिपुलेट करते हैं किसी न किसी चीज़ को लेके, शक करके इनको मैनिपुलेट करते हैं या फिर आप कहाँ गए थे, कैसे गए थे, इस तरह की बातें इनको पूछते हैं, जबकि आपकी इंसान जो है बहुत ही इंडिपेंडेंट और बहुत ही फ्रीडम पसंद इंसान है, ठीक है। ये अपनी मर्ज़ी से उनकी ज़िम्मेदारी लेते हैं और मर्ज़ी से चाहते हैं कि जो जैसा है वैसा चलने दो, ठीक है। मुझे ऐसा भी लग रहा है कि ये ये आप Third party के लिए क्या सोचते हैं, ये Third party को कैसे देखते हैं कि ये हमेशा उनके साथ बैलेंस बना के चलेंगे, ठीक है। ये Third party के लिए क्या सोचते हैं, उनको वो क्या है, वो इनके लिए कौन है, तो मुझे ऐसा लगता है कि वो इनके लिए एक बैलेंस बनाने वाली चीज़ है, यानी कि स्थिति परिस्थिति को बैलेंस बना के चलना चाहिए। और ये डेफिनेटली उसके लिए ये सोचते हैं कि कुछ चीज़ें ऐसी करनी है जिससे ये डेफिनेटली इनके जीवन में बने रहें, क्योंकि यहाँ पे इनको छोड़ के जाना इनके इनकी बहुत बड़ी मतलब जैसे कहते हैं ना एक समस्या का कारण बन सकता है, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे इश्यूज़ ऐसे हैं जो हम इस बात में डिस्कस नहीं करेंगे सिर्फ Third party को लेकर ही, क्योंकि यहाँ पे फैमिली ड्रामा, फैमिली फैमिली कोई बिजनेस है, फैमिली कोई डिमांडिंग है, ये सब चीज़ें मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है। तो ऐसा लगता है कि ये Third party से कहीं ना कहीं इनका कनेक्शन ऐसा है कि छोड़ के भी नहीं छोड़ पाते, ठीक है। मुझे ऐसा लग रहा है कि ये बैलेंस क्रिएट करना चाहते हैं। और ये इनकी फीलिंग्स क्या है, ये डेफिनेटली कई बार रात में रोते हैं कि मुझे इस रिलेशनशिप को लेके पछतावा होता है, ठीक है। मुझे इस रिलेशनशिप के कारण क्यों मुझे मतलब ऐसा ऐसा मेरे साथ ही क्यों होना था, इस तरह की चीज़ें मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ। Third party को लेकर और क्या है इनके इरादे, Third party इनको डेफिनेटली प्यार नहीं करती। मुझे ऐसा दिख रहा है कि वो सिर्फ अगर इनके पास आते भी हैं, मुझे ऐसा लगता है कि इनका संबंध वहाँ भी है, ठीक है। ये आपसे तो रखते ही हैं संबंध, उनके साथ भी संबंध रखते हैं। तो डेफिनेटली मुझे ऐसा लगता है कि इनका संबंध सिर्फ आ, वो जो Third party है किसी पर्पज़ को लेकर करते हैं, ठीक है। इनके साथ जो प्यार का दिखावा करते हैं, जो भी करते हैं वो किसी पर्पज़ से या किसी डिमांड के चलते करते हैं। उनके ये फील होता है कि अगर ये इंसान मेरी जिम्मेदारी नहीं उठाएगा तो मैं कहाँ जाऊँगा या कहाँ जाऊँगी, ठीक है। यानी दोनों एक दूसरे से किसी मतलब से जुड़े हैं, मुझे ये लग रहा है, ठीक है। टू बी ऑनेस्ट यहाँ पे डिमांडिंग तो है ही ये डेफिनेटली। मुझे ऐसा लगता है कि ये चाहते हैं कि इनके इनके इर्द गिर्द ये ये जो इंसान है ये इनसे कुछ करने के लिए कुछ कहे, ठीक है, इनकी डिमांड पूरा करने के लिए कुछ कहें, ठीक है, इनसे प्यार वाली बातें करें। लेकिन आपके जो इंसान है वो डेफिनेटली इनसे थोड़े से कटे कटे रहते हैं, जिम्मेदारी समझते हैं, इसलिए इनको निभा रहे हैं। और मुझे ऐसा लगता है कोई फैमिली ड्रामा के लिए कई बार देखिए मुझे इन दिनों क्या है तो मैं ऐसे देख पा रही हूँ कि ये कहीं ना कहीं इनसे कोई लड़ाई मुठभेड़ या कोई ना कोई ऐसी चीज़ चल रही है जो कि वाकई में इनको बहुत ज़्यादा मतलब इनको कट ऑफ करने वाली एनर्जी, यानी कि आपके पार्टनर को इन पे कहीं ना कहीं गुस्सा आ रहा है, किसी बात को लेकर बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन फील कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे डिमांड के साथ कई परेशानियाँ इनके बिजनेस साइड से भी लग रही है, ठीक है, बिजनेसमैन को ही लग रहा है, ठीक है। और ये बहुत ही स्लो एनर्जी में Third party के साथ है, ठीक है। ये हिम्मत करके कोई फैमिली ड्रामा ख़त्म करना चाहते हैं, ताकत और हिम्मत इनमें है, ठीक है, लेकिन कोई फैमिली ड्रामा से बचने के लिए थोड़े से चुप रहते हैं, मुझे ऐसा लग रहा है। और ये डेफिनेटली ये डेस्टिनी में मेरे साथ ऐसा ही होगा, ठीक है, मेरी ज़िंदगी ऐसे ही चलेगी, मेरे साथ कोई ऐसा इंसान नहीं आ सकता जो कि इस Third party को ख़त्म कर दे, ये वाली इनकी थिंकिंग है। ओवरऑल देखा जाए तो ये कहीं ना कहीं कोई टावर मोमेंट आया हुआ है, ब्रेकअप या ब्रेक जैसी स्थिति है इन दोनों के बीच में। फिलहाल की स्थिति में मैं ये देख पा रही हूँ कि कोई ना कोई बात को लेकर मनमुटाव चल रहे हैं और फैमिली ड्रामा ये आपके पार्टनर फेस कर रहे हैं, ठीक है। <clears throat> तो ये थी Third party को लेकर इनकी सिचुएशन जो करंटली मैंने देखा वो सब आपको बताया, ठीक है। अब मैं बताने वाली हूँ कि मेजरली डेफिनेटली ये क्या करने वाले हैं, आपके साथ मेजर क्या हो सकता है आगे आने वाले कुछ महीनों में, ठीक है। आगे वाले नियरेस्ट फ्यूचर आप लोगों के साथ मुझे ऐसा लगता है कि इनकी कोई ट्रैवलिंग होगी आपके साथ, आपकी एक मीटिंग बहुत लॉन्ग डिस्टेंस तक होगी या फिर आप लॉन्ग डिस्टेंस में रहते हैं तो आपके पार्टनर आपसे कुछ महीनों में डेफिनेटली कोई मीटिंग करने वाले हैं और ये ऐसी मेजर मीटिंग होगी जिससे आपका एक नया साइकिल शुरू होगा, ठीक है। याद रखिएगा आपको सक्सेस इस रिलेशनशिप में मिलेगी, लेकिन एक सीमित दायरे तक जो आप चाहते हैं वो चीज़ें कभी वर्कआउट नहीं होगी। यानी कि कमिटमेंट के अगर आप सोच रहे हैं तो आपके जिनके बारे में आप पूछ रहे हैं वो आपको कमिटमेंट नहीं देंगे क्योंकि ऑलरेडी एक एक इंसान से कमिटेड है, ठीक है। और मुझे ऐसा लगता है कुछ बातें आपको और इनको रियलाइज़ होगी, ठीक है। और कहीं ना कहीं आपकी खुशियाँ आप किस तरह से आगे बढ़ाते हो ये आपको समझ आएगा। कुछ क्लियरिटी के साथ रीबर्थ होते हुए नज़र आता है आपकी रिलेशनशिप का, मुझे आपके साथ ये है। चाहे आपका रिलेशनशिप बिल्कुल कछुआ चाल से चलेगा लेकिन ये रिलेशनशिप लॉन्ग टर्म तक आपके साथ रहेगा, मुझे ये दिखाई दे रहा है, ठीक है। कुछ महीनों की बात मैंने कही, इनका मेजर ये ही होगा कि आपसे एक नई शुरुआत करके आपके साथ खुशियाँ पाएंगे, आपके साथ ट्रैवलिंग करके मिलना चाहते हैं और कई बार मुझे ऐसा लगता है कि आपकी मीटिंग होने वाली है आने वाले कुछ महीनों में, ठीक है। चलिए देखते हैं Third party के साथ इनका नेक्स्ट नेक्स्ट मेजर क्या होने वाला है। वेट अ सेकेंड। लिटरली मुझे आपके लिए कोई गिफ्ट ना आते हुए नज़र आ रहा है, ठीक है। मुझे ऐसे कोई पिंक कलर का कोई या तो वुलन है कोई, ठीक है। <laughs> देखिए यहाँ भी सर्दी है इसलिए आप कहेंगे कि वुलन की चीज़ मुझे इसलिए समझ आई, लेकिन यहाँ पे वुलन चीज़ कोई स्वेटर या कोई टेडी मुझे वुलन वाला जैसे कोई तो फर वाला इस तरह से मुझे यहाँ पे दिखाई दिया। कोई टेडी बियर आ सकता है, मतलब जो टॉय वाला टेडी जो होता है वो। <clears throat> आज आपके लिए मैंने देखिए Third party situation में आपको नहीं बताया, सजिटेरियस कोई हो सकता है, ठीक है, कैंसर कोई हो सकता है, एरीज मुझे यहाँ पे स्ट्रांगली लग रहा है, लियो, सेजिटेरियस, फायर साइन के आपके पार्टनर लग रहे हैं मुझे, ठीक है, Third party, ठीक है। और बाकी मैंने और साइन आपको बता ही दिए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए Third party के साथ इनका मेजर क्या होने वाला है। तो मुझे ऐसा लगता है कि Third party के साथ मेजर ये होने वाला है कि कहीं ना कहीं अपनी किस्मत को डेफिनेटली इनसे कनेक्ट मानेंगे। आपके जो पार्टनर है ये इनको ये लगेगा, जैसे कि मैं अभी भी बता चुकी हूँ आपको, अपनी किस्मत को ये डेफिनेटली कहीं ना कहीं दोष देते हैं इस बारे में कि मेरे भाग्य में ऐसा क्यों है, ठीक है, मेरे भाग्य में ये क्यों लिखा था या फिर इसी के साथ डेस्टिनी क्यों थी, ठीक है। तो ये कहीं ना कहीं डेस्टिनी पे विश्वास करके इनके साथ मुझे ऐसा लगता है कि।